नमस्कार, स्वागत करते हैं आज के इस खास इंपॉर्टेंट वीडियो में। डाटा एंट्री ऑपरेटर की पूरी जानकारी, मात्र एक यही शब्द काफ़ी है क्योंकि इस वीडियो में डाटा एंट्री ऑपरेटर से लेकर हर एक प्रश्न की चर्चा की गई है। मैं वीडियो को लंबा करना नहीं चाहता, मात्र एक शब्द जरूर कहूंगा, वो नॉलेज नॉलेज नहीं होता जिससे श्रोता सेटिस्फाइड ना हो। आप इस वीडियो देखने के बाद में जरूर सेटिस्फाइड होइएगा क्योंकि आपकी सेटिस्फिक्शन को लेकर इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा बेहतर तरीका से प्रेजेंट किया गया है ताकि आप डाटा एंट्री ऑपरेटर को काफ़ी नज़दीक से समझ जाएं। और यदि आप भी सोचते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर का जॉब करना तो बहुत ही आसानी से जॉब पा लें। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, उसके बाद में पूरी बात समझ में आएगी। लास्ट में आपके कमेंट का इंतजार भी रहेगा। सबसे पहले यदि हम समझ जाएं कि डेटा क्या होता है, उसके बाद में ये सारी data entry operator ऑल चीज़ बहुत ही आसान हो जाता है। तो डेटा पे एक नज़र डालें तो मान लीजिए कोई कंपनी अपने दो साल बाद चाह रही है पहले वाले रिकॉर्ड को देखना, वर्क एक्टिविटी रिकॉर्ड को, तो फिर कहाँ पे देखेगी? उसकी एक डेटा रूम हुआ करती है कंपनी की, उस डेटा रूम से जाके वो अपना रिकॉर्ड देखेगी। तो पहले कंप्यूटर नहीं था, उस समय क्या data entry नहीं हुआ करते थे? उस समय भी data entry हुआ करते थे, परंतु रजिस्टर में सारी डेटा को लिखी जाती थी, काफ़ी समय लगते थे। उसके लिए भी एक डेटा रूम हुआ करती थी और उस रूम में भी एक ऑपरेटर हुआ करते थे जो कि सारे फाइल को सजा के रखते थे प्रत्येक मंथ वाइज, डेट वाइज ऐसे करके, ताकि कंपनी को कभी भी किसी समय की डेटा की आवश्यकता पड़े तुरंत ही वो खोजते थे। उनको सारी डेटा कहाँ रखा हुआ है इस चीज़ की मालूम हुआ करती थी। इस प्रकार से कंपनी की वर्क एक्टिविटी डेटा होती है, बैलेंस शीट डेटा होती है, ऐसे बहुत सारी डेटाएं होती है। जैसे आपकी भी बायो डेटा होती है, आपकी कोई किसी चीज़ के बारे में, जीवनी के बारे में जो लिख रहे हैं उसकी भी एक डेटा के रूप में आप डायरी में लिखते हैं, जब चाहे उसको पढ़ लेते हैं। तो डेटा एक ऐसी संग्रहित फाइल होती है जहां पे आप जब चाहें फिर पुरानी चीज़ के रिकॉर्ड को आप देख सकते हैं। इस प्रकार से डेटा का कार्य होता है। अब ये प्रश्न होती है कितने प्रकार के डेटा होते हैं। तो डेटा देखिए बहुत प्रकार के होते हैं, जैसे कि संख्यात्मक डेटा, अक्षर डेटा, अक्षर संख्यात्मक डेटा, ध्वनि डेटा, रेखा चित्र डेटा और चलचित्र डेटा, ऐसे करके बहुत डेटा होते हैं। अब तो ये भ्रम आपका ख़त्म हो गया होगा कि केवल डेटा कंप्यूटर में ही एंट्री की जाती है। नहीं, डेटा को फाइल में भी एंट्री की जाती है, लेकिन अब इसको की जाती थी ही कहेंगे, क्योंकि जब से कंप्यूटर का समय आ गया वो सारे वर्क एक्टिविटी बहुत ही आसान हो गए डेटा को एंट्री करना। क्योंकि पहले भी ग्राफर्स हुआ करते थे, ऑफलाइन पिक्चर बना के डेटा में सजाते थे, ग्राफिक्स करते थे, ये सारे काम भी पहले होती थी, लेकिन काफ़ी मेहनत लगती थी। लेकिन अब इस वक्त ये सारे काम को आप कंप्यूटर के माध्यम से बहुत ही कम समय में एंट्री कर सकते हैं, ये सारे डेटा को रख सकते हैं। और दूसरी बात, ऑपरेटिंग करने में भी आपको जब चाहे इस डेटा को देखना हो, आप तुरंत ही इंस्टेंट ही उस सारे डेटा को, बैक वाले डेटा को देख सकते हैं। इस प्रकार से जितने हमने टाइप ऑफ डेटा बताया उन सारे के यूज सीखना आवश्यकता होता है कि आप इन सबको के नॉलेज के बदौलत आप कंप्यूटर में बहुत अच्छी data entry फिल कर पाएंगे। अब नॉलेज की बात कर ले, एक data entry operator को कंप्यूटर के बारे में क्या नॉलेज होनी चाहिए। तो जैसे टाइप ऑफ डेटा में हमने बात किया था अक्षर डेटा, संख्यात्मक डेटा, तो आप अक्षर डेटा को कहाँ पे लिखेंगे, इस प्रकार आपको कंप्यूटर में एम एस वर्ड की नॉलेज होना आवश्यकता है। संख्यात्मक डेटा भी जरूरी है क्योंकि संख्यात्मक डेटा को आप कहाँ पे लिखेंगे, कई बार होता है मैथमेटिक्स कैलकुलेशन के रूप में भी डेटा को रखनी पड़ती है, तो उसके लिए आप, आपको एक्सेल की नॉलेज होनी ज़रूरी है। अब उसके बाद में होता है किसी कंपनी के फाइनली बायोडाटा की ग्राफिक्स के रूप में लिखना, एक प्रेजेंटेशन के रूप में रखना, तो उसके लिए आपको पावर पॉइंट की नॉलेज होनी चाहिए। तो ये सब एक बेसिक नॉलेज ही मात्र होनी चाहिए एक data entry operator को। ये ज़रूरी नहीं है इसमें उनको महारत हासिल होनी चाहिए, बस आपको इसकी थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। ये तो हो गई कंप्यूटर नॉलेज। अब उसके बाद में आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, तो आप एक कंप्यूटर को अच्छा से ऑपरेट कर पाएँ, इन सारे M S Excel, power point, M S Word, इस सारे को आप अच्छे से समझ पाएँ तथा उसमें डेटा को हिंदी और इंग्लिश माध्यम में फिल कर पाएँ, जिसके लिए आपको हिंदी और इंग्लिश भाषा की नॉलेज होनी चाहिए। और आप इस काम को जल्दीबाजी में टाइप करके एंटर कर पाएँ, चूँकि फाइल ज़्यादा एंट्री करनी होती है, जिसके लिए आपको टाइपिंग नॉलेज होनी चाहिए, आपको टाइपिंग करने आना चाहिए। खास इंपॉर्टेंट है data entry operator को एक टाइपिंग नॉलेज होनी चाहिए। अब कई बार होता है कि इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या होता है, होना चाहिए, मैट्रिक के या फिर इंटर या फिर ग्रेजुएशन। देखिए हर एक कंपनियां, हर एक जॉब अलग-अलग तरीका से इसके लिए एलिजिबिलिटी रखती है। अब data entry operator की जॉब हर एक विभाग में, छोटी से छोटी विभाग में और बड़ी से बड़े विभाग में भी आती है। अब यदि आपका एसएससी में या फिर कोई सीबीएसई डिपार्टमेंट में आपका गवर्नमेंट में data entry operator करना हो तो उसमें तो जाहिर सी बात है आपको एक बड़े प्लेटफॉर्म पे बड़े लोगों के साथ रहना है और बड़ी-बड़ी बातें को कुछ समझ के लिखना है, तो आपके लिए कुछ बेसिक नॉलेज की स्तर कुछ हाई हो जाती है, जैसे उसमें आपको ग्रेजुएशन करके मांगी जाती है। अब उसी प्रकार से जो कोई छोटी कंपनी हो गई उसमें केवल डेटा या उसको टाइप करते रहना है तो कहीं-कहीं मैट्रिक भी मांग ली जाती है और उसी प्रकार से कहीं-कहीं इंटर भी मांग ली जाती है। लेकिन मेन है आपको data entry operator में कंप्यूटर नॉलेज और टाइपिंग नॉलेज होनी चाहिए। तो इस प्रकार से आशा करते हैं कि आप एक data entry operator का कार्य क्या होता है, क्या एलिजिबिलिटी होता है और क्या होता है डेटा, इसको बहुत ही सरल भाषा में और बहुत ही आसानी से समझ गए होंगे। आशा करते हैं अब तक कि आपके सारे कन्फ्यूजन इस वीडियो में ज़रूर कम हो गई होगी। तो आप इसी तरह के हर एक के नॉलेजेबल पॉइंट को एक सरल लैंग्वेज में प्रेजेंट करने वाला वीडियो पाते रहने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। आशा करती है वीडियो काफ़ी हेल्पफुल हुआ होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।